अगर आप लगवाना चाहते हैं टाइल्स तो चले आइए चिड़ावा शहर के super exclusive showroom Yogi tiles पर। यहाँ आपको हिंदवेयर, सोमानी जैसी नामी कंपनियों के टाइल्स के साथ ही गुजराती प्रीमियम टाइल्स, सैनिटरी व बाथवेयर भी मिलेंगी रिजनेबल दरों पर, क्योंकि मजबूत टाइल्स और रिजनेबल दर, यही तो है योगी टाइल्स का वादा। तो जल्दी संपर्क करें।
नमस्कार, मैं पंकज कुमार, कैमरामैन संदीप के साथ चिड़ावा शहर की ये इस स्कूल के अंदर इस वक्त मौजूद है। दूसरा सेशन शुरू हो चुका है इस स्कूल का, लेकिन इस स्कूल ने पहले ही सेशन सेशन के अंदर काफ़ी अच्छे मार्क्स देकर बच्चों को जो है टॉप करवाया है। काफ़ी बच्चे जो है टेंथ और ट्वेल्थ के उन्होंने एक अच्छा जो अच्छा मुकाम जो है वो हासिल किया है। इस स्कूल की जो खास बातें जो है वो शुरू से यही बताई जा रही है कि स्कूल का माहौल काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छे टीचर्स जो है दूर दराज से इस स्कूल के अंदर जो है बुलाए गए हैं। कुछ बच्चे हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है, उन लोगों ने, उन बच्चों ने काफ़ी कुछ अच्छा रिजल्ट आज दिया है। किस प्रतियोगिता में दिया है, कहाँ पर क्या हुई, पूरी जानकारी लेंगे वीडियो के साथ। वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। झुंझुनू जिला शेखावाटी जो है, शेखावाटी एरिया जो है अपना हर क्षेत्र में अव्वल है। बिल्कुल आप लोग समझ ही गए होंगे, इन बच्चों ने माला पहन रखी है तो क्यों पहन रखी है, इनका आज सम्मान हुआ ये तो आप समझ ही गए होंगे। लेकिन आपको बता देता हूँ कि ये जो बच्चे हैं ये नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास के ही बच्चे हैं और इन्होंने आज श्रेष्ठ प्रदर्शन प्रदर्शन किया है तो उसका नतीजा जो है वो इनके कोच साहब है, लेकिन इनकी मेहनत जो है वो सर्वप्रथम है। बिल्कुल कुछ बच्चे हमारे साथ हैं, किस श्रेणी में ये क्या खेलते हैं क्या नहीं खेलते, मुझे तो वैसे ही इनके कपड़ों से डर लगता है। ब्लैक कपड़े और वाइट कपड़े, इनकी जो पहनावा है वो कुछ अलग ही है। क्या खेलते हो आप लोग?
State taekwondo champions
taekwondo taekwondo. अभी कौन सी क्लास में हो?
ninth C B S
ninth में। और क्या खेलते हो, किस तरह का खेल है ये?
मेरा नाम वर्षा, मैं एपीएस स्कूल में पढ़ती हूँ। मैं state champion state taekwondo championship Sikar में ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त किया है। मैं अपना श्रेय को अपने coach mister Rakesh Saini sir को और अरविंद सर को और अपने पेरेंट्स को देना चाहूँगी।
ये आज आप रट्टा मार के आए हो क्या?
नो सर.
नहीं। अच्छा, कौन सा खेल खेलते हो आप?
ताइक्वांडो।
अच्छा, किस तरह से खेलते हैं ये?
इसके अंदर किक होती है, पंच होते हैं और फाइट दो।
हम्म। हम्म। तो मैं आपसे दूर हो जाऊं? ऐसे तो नहीं मारते ना आप?
नो सर.
अच्छा, खेल के मज़ा आता है क्या इस खेल को?
Yes sir.
इसके साथ पढ़ाई भी करते हो?
Yes sir.
पढ़ाई में ज़ीरो हो या फिर ठीक है?
सर ठीक।
ठीक ठाक हो, मतलब साथ साथ पढ़ाई भी चलती है और साथ साथ गेम भी चलती है।
यस सर.
तो इस गेम को खेलने की मतलब कहाँ से सीख मिली? और भी बहुत सारे गेम है, क्रिकेट है, खो खो है, कबड्डी है या फिर हॉकी है।
सर ये खेल ट्रेनिंग हमें राकेश सर ने दी थी।
हम्म। तो इसको इसको खेलने के लिए उन्होंने बताया क्या कि ये ये गेम खेलो आप, या फिर आपके मन में आया किसी को देख के ऐसा मन में आया?
सर मन में आया।
हम्म। आप कौन सी क्लास में हो?
Ninth.
Ninth में हो। आप भी ये गेम खेलते हो क्या?
Yes sir.
आप उम्र कितनी है आपकी?
Fourteen years.
Fourteen years. ये कौन सा गेम है ये?
Taekwondo martial arts.
Martial arts में हो आप। अच्छा, कुछ बच्चे जो है वो ताइक्वांडो के अंदर है, कुछ बच्चे जो है मार्शल आर्ट्स के अंदर है। आप आगे आइए।
तो आप गेम गेम खेलते हो तो चश्मा दिक्कत नहीं करता क्या?
तो चश्मा निकाल के खेलती हूँ।
फिर दिख जाता है क्या?
यस सर.
कहीं मारना कहीं और कहीं और लग जाता हो तो?
नो सर अच्छे से दिखता है।
नहीं। अच्छा, कौन सी क्लास में हो आप?
नाइन्थ.
नाइन्थ में। पढ़ाई भी करते हो साथ साथ और गेम भी खेलते हो, तो इसी गेम को क्यों चुना आपने?
Yes sir. Yes. सर मैंने जैसे ये गेम देखी मैंने तो मेरा मेरे को मन हुआ इंटरेस्ट हुआ इस गेम में तो मैंने सोचा मैं खेलूँ और इसमें अच्छे से खेल भी सकती हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने खुद को भी देखा है मुझमें इम्प्रूवमेंट हुआ है खेलने के बाद इसलिए मैंने इस गेम को चुना।
हम्म। खुद को कैसे देखा?
मैं वो थोड़ा इम्प्रूवमेंट हुआ तो मैंने अपनी मन में सोचा और वीडियो वगैरह देखी मैंने अपनी।
नहीं, देखा कैसे खेलते हुए खुद को? वीडियो देखा।
यस उसमें मुझे लगा मैं खेल सकती हूँ।
हम्म। अच्छा लगा, मतलब वीडियो में देखा खेलते हुए आप किक मार रहे थे, बॉक्सिंग जो भी करते थे, अच्छा लगा आपको?
यस सर. Yes sir.
अच्छा, इसकी ये बताइए कि स्कूल में पढ़ाई कैसी होती है एपीएस स्कूल के अंदर, और जो आप ये सीख रहे हो गेम, कोच कैसे है, किस तरह का विवे जो आप लोगों से किया जाता है?
पढ़ाई भी बहुत अच्छी होती है गेम्स भी बहुत अच्छे होते हैं। हमारे कोच राकेश सर सैनी भी बहुत अच्छे हैं अच्छी ट्रेनिंग देते हैं। सारी फैसिलिटीज़ हैं यहाँ पे गेम वगैरह बॉक्सिंग कराटे टाइकोंडो सब कुछ यहाँ पे हमारे राकेश सैनी सर खिलाते हैं हमको। सब कुछ है यहाँ पे पढ़ाई वगैरह सब कुछ।
सब कुछ है।
यस
ये आपको सिखाया क्या कि बताया कि अच्छा अच्छा बोलना है राकेश सर के बारे में, स्कूल के बारे में?
नो सर ये मेरे को दिखता भी है ये मेरे को फील भी होता है यहाँ पे सब कुछ है पढ़ाई वगैरह सब कुछ।
हम्म। क्या बनना चाहते हो?
मैं डॉक्टर।
डॉक्टर बनना चाहते हो और ये गेम खेल रहे हो मारपीट वाला, बॉक्सिंग वाला, ये ऐसे कैसे? आप क्या बनना चाहते हो?
Sir sportsman.
Sportsman. क्यों?
सर क्योंकि इसमें मज़े आते हैं।
मज़े आते हैं,
सर मुझे बनना ही है इसलिए।
यही बनना है आपको और पूरा मज़ा आता है गेम।
यस सर
बिल्कुल होना भी चाहिए। जिस बच्चों का, जिन बच्चों का जिसमें मज़ा है, मज़ा आता है, जिनका जिनमें इंटरेस्ट होता है, पेरेंट्स को भी उन बच्चों को उन्हीं की ओर धकेलना चाहिए। कहने का मतलब यही है कि बच्चों का जहाँ पर इंटरेस्ट है, पेरेंट्स को उन्हीं की तरफ, उन बच्चों को उस गेम की तरफ, उसी पढ़ाई की तरफ लेकर जाना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बच्चों के ऊपर किसी प्रकार का दबाव बनाए। आप आप टेंथ में हो, आपका क्या नाम है?
हाँ। रोहित।
रोहित। आप क्या बनना चाहते हो?
मैं एक बिजनेसमैन बनना चाहता हूँ।
बिजनेसमैन बनना चाहते हो, खेल रहे हो ये तो ताइक्वांडो हो, इसमें मज़ा नहीं आता क्या?
हाँ। मज़ा आता है ना इसमें मज़ा आता है दोनों में मज़ा आता है।
हम्म। दोनों में किसमें
बिज़नेस का साथ में देखने में और गेम खेलने में।
क्या बिजनेस करना चाहते हो?
बिज़नेस जैसे कि स्टॉक मार्केट का पेपर ट्रेडिंग।
स्टॉक मार्केट का। वाह, अभी टेंथ क्लास में हुए और अभी बिजनेस की आप पहचान भी रखने लगे, क्या करना है क्या नहीं है।
हम्म।
मोबाइल देखते हो क्या?
हाँ।
मोबाइल से दूर रहा करो, वरना बिजनेस बाद में महंगा पड़ जाएगा पेरेंट्स को। आप किस तरह से देखते हैं कि स्कूल में किस तरह का जो माहौल है अभी तक चल रहा है, और आने वाले और जो बच्चे आपसे छोटे बच्चे भी हैं और बड़े भी हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे इस गेम के बारे में?
कि ये खेलना ज़रूरी है।
हम्म, यही गेम खेलना ज़रूरी है।
नो सर.
तो कोई दूसरा गेम भी खेल सकते हैं।
Yes sir.
इस गेम के क्या फ़ायदे हैं?
सर इस गेम में
सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है, अगर कोई हमारे साथ कोई छेड़खानी करे तो हम उसे सबक सिखा सकते हैं, है कि नहीं?
Sir self defence.
Self defence, आत्मरक्षा के जो आपका आप कर सकते हो, अपनी अपनी नहीं दूसरों के भी कर सकते हो आप, है ना?
यस सर.
तो अभी आपने कौन सा मेडल जहाँ पर जीता है, कहाँ पर प्रतियोगिता हुई है?
सीकर में आदर्श पब्लिक स्कूल।
सीकर में हुई थी।
और मैं यस सर.
हम्म, कितने खूब सारे बच्चे होंगे वहाँ, तो उनको देख के ऐसा नहीं लगा कि यार अपन थोड़ा नीचे रह जाएंगे या फिर ऐसा? नहीं, आपको तो मज़ा आ रहा था खेलने में, है ना?
नो सर. यस सर.
बिल्कुल, इनके जो कोच है वो भी हमारे साथ है, उनसे ही बातचीत करते हैं, क्योंकि ये कोच की जो है महत्वपूर्ण भूमिका होती है बच्चों को ट्रेन करने के लिए। एक तरफ वाइट कपड़े वाले, एक तरफ ब्लैक वाले, मतलब कोच आप हो, तो ये जो ड्रेस जो है इनको देखकर ही काफ़ी डर जो है पैदा हो जाता है।
ऐसी कोई बात नहीं है, ये तो हर गेम की एक यूनिफॉर्म होती है जिसके अंदर वो फाइटर अच्छी तरीके से, कंफर्ट तरीके से वो खेल सके।
हम्म। हम्म, हम्म। मार मत देना भाई पीछे से कोई, सर डर लगता है ऐसे, मतलब बच्चे कभी भी कुछ कर सकते हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म।
देखो, हर तरीके का जो गेम होता है वो गेम गेम के तरीके से खेला जाता है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
ऐसे नहीं है कि वो कहीं चलते हुए रोड फाइट करने लग जाता है, ऐसा नहीं होता।
हम्म।
पहला इसके अंदर डिसिप्लिन होता है, उसके बाद गेम है।
बिल्कुल। हम्म। तो बच्चों को गेम के साथ साथ पढ़ाई की तरफ भी मोटिवेट करते हैं या फिर केवल गेम में ही?
नहीं, ये दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं, साथ साथ पढ़ाई भी ज़रूरी है और गेम भी ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। तो अभी सीकर में प्रतियोगिता हुई, कितने मेडल आप लोगों ने जीते और किस तरह का जो आपका सफ़र रहा?
अभी एपीएस स्कूल के सात बच्चों ने भाग लिया है स्टेट ताइक्वांडो चैंपियनशिप के अंदर, जिसके अंदर पहली बार चिड़ावा के अंदर तीन मेडल जीते हैं इन बच्चों ने और इन बच्चों ने बहुत अच्छी मेहनत कम कम टाइम के अंदर इतनी अच्छी मेहनत करके और एक ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इन खिलाड़ियों को मैं बहुत बहुत हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देता हूं, जिसके अंदर आगे जाके ये बच्चे और मेहनत करें और गोल्ड मेडल जीतें।
सर क्या समस्या आती है कि इस गेम के अंदर ताइक्वांडो को मतलब कोई जानता भी नहीं अपने एरिया के अंदर, बहुत कम लोग जानते हैं, तो क्या समस्या आती है? पेरेंट्स अपने बच्चों को उधर डालते हैं कि नहीं डालते?
देखो, ताइक्वांडो, कराटे, मार्शल आर्ट का नाम सुनते ही उनको ये हो जाता है कि पता नहीं क्या हो जाएगा, लग जाएगी, इंजरी हो जाएगा, हमारे बच्चे का हाथ टूट जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है। जैसे और गेम होते हैं, हॉकी है, वॉलीबॉल है, क्रिकेट है, इसी तरीके से ये भी एक गेम है। ये सेल्फ डिफेंस का गेम है, सेमी कॉन्टैक्ट इसमें फाइट होती है। मैं गार्जियनों से भी यही कहना चाहूँगा कि अपने बच्चों को सेल्फ डिफेंस ज़रूर करवाएं, ताकि वो आने वाले टाइम के अंदर वो अपना कम से कम सेल्फ डिफेंस वो कर सकें।
हम्म। हम्म।
और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो जिसके अंदर कि बच्चे के लग जाएगी, ऐसे चोट आ जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये भी एक गेम है अच्छे लेवल के ऊपर, जैसे डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, नेशनल, इंटरनेशनल के इसके अंदर प्रतियोगिता होती है। बहुत सारे हमारे खिलाड़ी हैं जो इंटरनेशनल पे भी मेडल जीत चुके हैं।
बिल्कुल। तो इसके अंदर जॉब अपॉर्चुनिटी कैसे रहती है, किस तरह से आगे बच्चा जा सकता है?
देखिए सर, जैसे कि इसके अंदर अभी जो ताइक्वांडो चैंपियनशिप हुई थी, इसके अंदर जो प्रतियोगिता है वो खेल मंत्रालय व भारतीय ओलंपिक संघ द्वारा मान्यता प्राप्त है, जिसके अंदर नेशनल लेवल पे मेडल जीतने के बाद आउट ऑफ टर्न में आता है, उसको डायरेक्ट गवर्नमेंट जॉब में जाता है। वह मेडल नहीं जीतने पर दो परसेंट कोटा मिलता है हर भर्ती के अंदर, तो उसके अंदर आराम से वो गवर्नमेंट जॉब भी कर सकता है और अच्छा एक प्लेयर बन सकता है, अच्छा एक खिलाड़ी बन सकता है।
बिल्कुल इन बच्चों का जो उत्साह है और जोश है और इनकी जो फुर्ती जो है वो काफ़ी देखने लायक है। और मैं भी आप सभी से ये कहूँगा कि अपने बच्चों को जो है हर गेम के अंदर जिनमें भी आपके बच्चों का इंटरेस्ट है वहाँ पर अपने बच्चों को ज़रूर लेकर जाए और इन्हीं की तरह उनका भी सम्मान करवाए स्कूल में। बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा, आप चाहेंगे तो बिल्कुल होगा, लेकिन अगर आप लोग अपने बच्चों को दबाव डालेंगे, उनके ऊपर प्रेशर डालेंगे तो कभी भी संभव नहीं हो पाएगा। इस वक्त मौजूद थे एपीएस स्कूल के अंदर और यहाँ का माहौल काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। काफ़ी बच्चे जो है इंटरेस्ट ले रहे हैं, यहाँ के कोच है जिनसे बातचीत हुई वो भी अच्छा एक रिजल्ट दे रहे हैं। तो आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं इस गेम के अंदर, जहाँ कहीं भी आप लोग एडमिशन दिलाना चाहिए अपने बच्चों को वहाँ पर करवा सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, देखते रहे Shiv Nagari टाइम्स, जुड़े रहे Shiv Nagari टाइम्स के साथ।